नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको यहाँ पर यूरोप में राष्ट्रवाद चैप्टर के 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और 5 सब्जेक्टिव क्वेश्चन करवाऊंगा, जो आपके board exam के लिए काफ़ी वीवीआई है। दोस्तों इस वीडियो में वे सारे क्वेश्चन हैं जो आपके जो एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हुए हैं और ऐसे क्वेश्चन हैं जो पिछले वर्षों में बोर्ड द्वारा जारी किए गए मॉडल पेपर में है। ठीक है, तो सारे क्वेश्चंस को आपको याद करना है, सारे क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी वीवीआई है। दोस्तों अभी आपके एग्जाम में टाइम है, काफ़ी टाइम है, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करवा रहा हूँ ताकि आप ध्यान से पढ़ें और आपकी तैयारी मजबूत हो सके। ठीक है दोस्तों, आइए क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत हैं? इस क्वेश्चन का राइट answer क्या होगा? आपके सामने चार ऑप्शन होंगे, इसका राइट answer होगा यूरोप। हमेशा याद रखें, इटली एवं जर्मनी ये वर्तमान में यूरोप महादेश के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है, यहाँ पर देखिए, रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? रक्त एवं लौह की नीति, ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। इसका राइट answer होगा ऑप्शन सी बिस्मार्क। याद रखें, रक्त एवं लौह की नीति ये बिस्मार्क ने अपनाया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है, यहाँ पर यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं कला प्रेरणा स्रोत रहा? इसका राइट answer क्या होगा? इसका राइट answer होगा ऑप्शन डी यूनान। इसे याद रखिए, देखिए यूनान एक देश है, इसका साहित्य एवं ज्ञान जो है ये यूरोप वासियों के लिए काफी प्रेरणा स्रोत रहा था, इसे याद रखें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है आपका, यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी? यंग यूरोप, इसका राइट answer होगा ऑप्शन सी मेजनी ने। याद रखें हमेशा के लिए यंग यूरोप की स्थापना मेजनी ने की थी। ठीक है, इसे कभी मत भूलना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्वेश्चन है आपका, वियना सम्मेलन किस वर्ष हुआ? तो वियना सम्मेलन जिस वर्ष हुआ था उस वर्ष के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। इसका राइट answer होगा ऑप्शन ए 1815। आपने पढ़ा होगा 1815 का वियना सम्मेलन, इसे याद रखिए, वियना सम्मेलन 1815 में हुआ था। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, वियना किस देश की राजधानी है? दोस्तों वियना ये किस देश की राजधानी है? इसका राइट answer होगा ऑप्शन सी ऑस्ट्रिया। इसे याद रखिए, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है, इसे कभी मत भूलना। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन है आपके सामने, नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई? नेपोलियन संहिता, इसका राइट answer होगा ऑप्शन डी 1804 में। याद रखें, नेपोलियन संहिता 1804 में लागू की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? देखिए ये क्वेश्चन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में काफी बार रिपीट हुए हैं। इसका राइट answer होगा ऑप्शन सी तुर्की को। यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है, इसे हमेशा याद रखें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, हंगरी की भाषा क्या थी? हंगरी की भाषा क्या थी? इसका राइट answer होगा ऑप्शन बी मग्यार। हंगरी की भाषा मग्यार थी। दोस्तों इसमें ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपको बुक में जो है डायरेक्ट दिए होंगे, ठीक है, और बहुत सारे आपको यहाँ पर क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो आपको, जो कि मैंने चैप्टर के अंदर से लाया है, जो आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं काफ़ी बार, ठीक है। अब ये क्वेश्चन देखिए, काउंट काबूर को विक्टर इमैनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया? दोस्तों काउंट काबूर, ठीक है, इसका राइट answer होगा ऑप्शन सी। काउंट काबूर को जो है प्रधानमंत्री बनाया गया था, यानी कि काउंट काबूर को प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया गया था, इसे हमेशा याद रखें, ठीक है। तो ये 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जिसको आपको तुरंत रट्टा मार लेना है, इसे याद कर लेना है। इसके बाद आते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर। आपके सामने 5 सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। नंबर 1, जर्मनी के एकीकरण की बाधाएं क्या थी? ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे तो आप जरूर याद कर लेना, ये काफ़ी बार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, 2 नंबर के लिए पूछे जाते हैं। देखिए ज़्यादातर ये जो क्वेश्चन है 2 नंबर के लिए पूछे गए हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए 1848 की फ्रांसीसी क्रांति के क्या कारण थे? ये क्वेश्चन जो है पिछले वर्षों में बोर्ड द्वारा जारी किए गए मॉडल पेपर में है, तो ये भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इससे भी आपको याद करना है, ठीक है। गैरीबाल्डी की कार्यों की चर्चा करें, ये तो क्वेश्चन तो काफी बार रिपीट हुए हैं, यह बात आपको पता ही होगा, ठीक है। नंबर 4 पर ध्यान दीजिए, इटली के एकीकरण में मेजनी, काबूर और गैरीबाल्डी के योगदानों को बतावें। देखिए ये क्वेश्चन जो है ये लॉन्ग टाइप है, यानी दीर्घ उत्तरणीय प्रश्न है, तो इसे भी आपको याद करना है। और नंबर 5 में आता है मेटरनिख युग क्या है, और इसे भी आपको याद करना है, ठीक है। तो ये, ये और ये, ये तीनों तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे तो आपको याद कर लेना है, बाकी इस दोनों के भी आपको याद तो करना ही है, ठीक है।
दोस्तों आइए अब इस क्वेश्चन के answer की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है आपके सामने, जर्मनी के एकीकरण की बाधाएं क्या थी। दोस्तों जर्मनी एक देश का नाम है जिसका एकीकरण करना था, तो एकीकरण करने में क्या-क्या बाधाएं आ रही थी, उन बाधाओं के बारे में आपको यहाँ पर बता देना है। आइए इसका answer देखते हैं। देखिए सबसे पहले आपको लिखना है जर्मनी के एकीकरण में प्रमुख बाधाएं, ठीक है, ये आपको लिख देना है। नंबर वन पर ध्यान देना है। नंबर वन में क्या है, देखिए जर्मनी लगभग 300 छोटे छोटे राज्यों में विभक्त होना। दोस्तों देखिए ये जो देश है जर्मनी, ये उस समय 300, याद रखिए 300 छोटे छोटे राज्यों में बटा हुआ था। अब आप सोचिए कि 300 राज्यों को जो है आपस में मिलाकर एक देश बनाना कितना मुश्किल काम हुआ होगा, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी बाधा थी जर्मनी के एकीकरण के लिए। नंबर टू पर ध्यान दीजिए, जर्मनी भौगोलिक दृष्टिकोण से भी अलग थलग होना। दोस्तों अगर हम बात करें जर्मनी के भौगोलिक स्थिति के बारे में, ठीक है, तो जर्मनी जो है भौगोलिक दृष्टिकोण से भी अलग थलग था, ठीक है, याद रखिए जर्मनी भौगोलिक दृष्टिकोण से अलग थलग था। नंबर थ्री पर ध्यान दीजिए, जर्मनी की समस्याओं में ऑस्ट्रिया का अनावश्यक हस्तक्षेप होना। दोस्तों अब तक आपने जर्मनी के बारे में पढ़ रहा था, अब एक और देश का नाम आता है ऑस्ट्रिया, ठीक है। देखिए ये जो देश था ऑस्ट्रिया, ये नहीं चाहता था कि जर्मनी का एकीकरण हो पाए, ठीक है। ऑस्ट्रिया नहीं चाहता था कि जर्मनी का एकीकरण हो पाए, इसीलिए जो है जर्मनी की जो भी समस्याएं थी उसमें ये ऑस्ट्रिया हस्तक्षेप करता था, यानी कि समस्याओं में टांग अड़ाता था, ठीक है, यानी हस्तक्षेप करता था। नंबर फोर पर अब आप ध्यान दीजिए, जर्मनी के अधिकांश राज्यों की सैनिक शक्ति कमजोर होना। दोस्तों अगर हम बात करें जर्मनी के राज्यों की ताकत के बारे में, आपको पता है कि जर्मनी में 300 छोटे-छोटे राज्य थे। अब बहुत सारे ऐसे राज्य थे जिसके पास जो है ताकत यानी शक्ति बहुत कम था। अब जब ताकत ही नहीं तो अगर ताकत नहीं है तो लड़ाई कैसे लड़ेगा, इसीलिए जो है ये एक समस्या थी कि जर्मनी के जो ज़्यादातर राज्य थे वहाँ पर सैनिक शक्ति जो थे ये कमज़ोर थे, जिस वजह से जो है ये युद्ध में जो है अच्छा भूमिका निभा नहीं पा रहे थे, ठीक है। नंबर फाइव पर ध्यान दीजिए, जर्मनी के राज्य सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक दृष्टिकोण से अलग थलग थे। दोस्तों आपको पता है कि जर्मनी में 300 राज्य थे, ठीक है। अब देखिए इन 300 राज्यों में जो है अलग-अलग समाज के लोग रहते थे, ठीक है, अलग-अलग आर्थिक स्थिति के लोग रहते थे, यानी कुछ अमीर थे कुछ गरीब थे, ठीक है।
अलग अलग धर्म के लोग रहते थे, यानी कि इन सबों में एकता नहीं था, ये सब असमानता था, ठीक है। यानी कि जर्मनी के जो भी राज्य थे वहां पर सामाजिक हुआ, आर्थिक हुआ, धार्मिक हुआ, ये सब दृष्टिकोण से जो ये अलग थलग थे, ठीक है, इसे भी आप याद रखिएगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, 1848 की फ्रांसीसी क्रांति के क्या कारण थे? दोस्तों वर्ष 1848 में फ्रांस में क्रांति हुआ था, ठीक है, उसके कारण के बारे में आपको यहाँ पर बताना है। आइए इसका answer देखते हैं। देखिए 1848 की क्रांति के समय फ्रांस का राजा लुई फिलिप था। दोस्तों जब फ्रांस में क्रांति हुआ था 1848 में, ठीक है, उस समय वहां का राजा कौन था? राजा का नाम याद रखिए लुई फिलिप, लुई फिलिप नाम याद रखिए, ठीक है। उसका प्रधानमंत्री गीजो प्रतिक्रियावादी था। दोस्तों ये राजा लुई फिलिप है, ठीक है, इसका प्रधानमंत्री कौन था? प्रधानमंत्री का नाम था गीजो, और ये गीजो काफी प्रतिक्रियावादी था, इसे ध्यान में रखिए, ठीक है। वह किसी भी प्रकार के सुधार का विरोधी था, यानी कि गीजो जो है ये देश की जो हालत में किसी प्रकार का सुधार नहीं कर रहा था, यानी देश अगर डूब रहा था, किसानों की स्थिति, मजदूरों की स्थिति, गरीबों की स्थिति खराब हो रही थी, तो ये जो है उस पर जरा भी ध्यान नहीं देता था, ठीक है, किसी प्रकार का सुधार नहीं करता था, इसे ध्यान में रखिए। जनता में व्याप्त घोर असंतोष को जब उसने दबाने का प्रयास किया, दोस्तों देखिए जब राजा जो है प्रजा पर ध्यान नहीं दे तो क्या होगा, प्रजा की स्थिति खराब हो जाएगी, ठीक है। तो जिससे क्या होगा, प्रजा जो है इसमें असंतोष फैलने लगा, ये लोग विरोध करने लगे। तब गीजो क्या करता है कि असंतोष को दबाने का प्रयास करता है, ठीक है। जब गीजो जनता में व्याप्त असंतोष को दबाने का प्रयास करता है, तब जो है क्रोधित जनता ने राजमहल को घेर लिया। देखिए जनता क्रोधित हो गया और राजा का राजमहल ही घेर लिया और सरकार के नीतियों के खिलाफ प्रदर्शन करने लगे। देखिए राजमहल घेर लिया, ठीक है, और सरकार की जो भी नीति थे जिससे जो है आम जनता का शोषण हो रहा था, उस नीति के खिलाफ प्रदर्शन करने लगे और जुलूस निकालने लगे, जो 1848 ईस्वी के फ्रांसीसी क्रांति होने का कारण रहा था। दोस्तों यही सब वजह था जिस वजह से 1848 ईस्वी में फ्रांस में क्रांति हुआ था, ठीक है।
अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए गैरीबाल्डी के कार्यों की चर्चा करें। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में दो नंबर के लिए पूछे जाते हैं, तो इसे भी आपको यहाँ पर याद कर लेना है। इटली के एकीकरण में गैरीबाल्डी का महत्वपूर्ण योगदान था। सबसे पहले आप इसे याद रखिए, जब इटली का एकीकरण हो रहा था वहां पर एक नाम आया था गैरीबाल्डी, नहीं नहीं बहुत सारे नाम आया था, उनमें से एक नाम था गैरीबाल्डी, ठीक है। और इस गैरीबाल्डी का उस एकीकरण में बहुत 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 योगदान था, ठीक है। वह पेशे से एक नाविक था। ये क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है। गैरीबाल्डी पेशे से था, याद रखिए, नाविक यानी नाव चलाने वाला, ठीक है। आगे देखिए, गैरीबाल्डी ने अपने कर्मचारियों तथा स्वयंसेवकों की सशस्त्र सेना बनाई। देखिए ये जो नाविक था गैरीबाल्डी, इसने जो है अपना एक सेना बनाया। किनके सहायता से? अपने कर्मचारियों एवं स्वयं सेवकों की सहायता से, ठीक है, सशस्त्र सेना बनाई, इसे याद रखिए, ठीक है, जिसे लाल कुर्ती के नाम से जाना जाता है। दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि गैरीबाल्डी के सेना को किस नाम से जाना जाता है, याद रखिए लाल कुर्ती। गैरीबाल्डी के सेना को लाल कुर्ती के नाम से जाना जाता है, इसे हमेशा याद रखिए, ठीक है। इसकी सहायता से 1860 ईस्वी में नेपल्स के राजा को पराजित किया। दोस्तों आपको मैंने बताया कि गैरीबाल्डी ने एक सेना बनाया, सेना का नाम क्या है? लाल कुर्ती, इसे याद रखिए, लाल कुर्ती। और इसी लाल कुर्ती के सहायता से 1860 ईस्वी में गैरीबाल्डी ने किसको पराजित कर दिया, किसको हरा दिया? नाम याद रखिए, नेपल्स के राजा को, ठीक है, नेपल्स के राजा को पराजित कर दिया और वहां गणराज्य की स्थापना किया, और वहां गणराज्य की स्थापना किया, ठीक है। बाद में इन्होंने अपनी सारी संपत्ति राष्ट्र को दान कर दिया। देखिए गैरीबाल्डी तो काफी दानी निकले, इन्होंने अपनी सारी संपत्ति दान कर दिए, इसे याद रखिए, ठीक है। और साधारण किसान के भांति जीवन जीने लगा। देखिए कितना बड़े बलिदान दिया गैरीबाल्डी ने, उतना उतना संपत्ति होने के बावजूद भी इन्होंने सारी संपत्ति दान कर दिया और सिंपल सा किसान की तरह जीवन जीने लगे ये आपकी गैरीबाल्डी, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको इसे याद करना है। इसके बाद आपको नंबर फोर की ओर बढ़ना है। ये क्वेश्चन आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, यानी लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन पे आपको ध्यान देना है।
इटली के एकीकरण में मेजनी, काबूर और गैरिबाल्डी के योगदानों को बतावे, बताएं। देखिए, जब बात करते हैं इटली के एकीकरण में, ठीक है, इनमें तीन प्रमुख नाम आता है, मेजनी, काबूर, गैरिबाल्डी, ठीक है। आपको यहाँ पर तीनों का योगदान बताना है, ठीक है। तीनों ने क्या-क्या भूमिका निभाया था इसके बारे में आपको यहाँ पर बता देना है। सबसे पहले आपको लिखना है इटली के एकीकरण में मेजनी, गैरिबाल्डी और काबूर का योगदान इस प्रकार था। ये लाइन आपको सबसे पहले लिख देना है। इसके बाद लिखना है मेजनी का योगदान, उसके बाद आपको देना है डैश, ठीक है। अब आगे देखिए आप, मेजनी साहित्यकार, गणतांत्रिक विचारों का समर्थक और योग्य सेनापति था। मेजनी के बारे में आप कुछ बातें याद रखिए, ठीक है। मेजनी साहित्यकार था, ठीक है, गणतांत्रिक विचारों का समर्थक था, ठीक है, उसके साथ साथ योग्य सेनापति था। इन तीनों बातों को आप याद रखिए। फिर से मेरे बात को समझिए, मेजनी साहित्यकार था, ठीक है, गणतांत्रिक विचारों का समर्थक था, ठीक है, उसके साथ साथ योग्य सेनापति था। ओके, मेजनी संपूर्ण इटली का एकीकरण कर उसे एक गणराज्य बनाना चाहता था। देखिए, मेजनी क्या चाहता था, उसका उद्देश्य क्या था? मेजनी चाहता था कि हम पूरे इटली का एकीकरण कर दें, ठीक है, और एक गणराज्य स्थापित कर दें। ये चाहता मेजनी का। क्रांतिकारी विचारों को फैलाने के लिए उन्होंने यंग इटली और यंग यूरोप की स्थापना की। दोस्तों, मेजनी जो है, इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है क्रांतिकारी विचारों को फैलाने के बारे में सोचा, ठीक है। मेजनी ने जो है लोगों में क्रांतिकारी विचारों को फैलाने के बारे में सोचा और इसी क्रांतिकारी विचारों को फैलाने के लिए उन्होंने यंग इटली यंग यूरोप नामक संस्था जो है इसकी स्थापना किया। इसे याद रखिए, ठीक है। यंग इटली यंग यूरोप का स्थापना मेजनी ने किया था, ठीक है। दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं और काबूर के बारे में बात करते हैं, ठीक है। आइए बात करते हैं अब काबूर के बारे में, ठीक है। काबूर का योगदान, काबूर का क्या क्या योगदान था इसे पढ़िए और ध्यान से इसे आपको याद रख लेना है। उनका विश्वास था कि कूटनीति और युद्ध की नीति के माध्यम से ही इटली का एकीकरण हो सकता है। देखिए, काबूर का एक सोच था, इसका एक विचार था। क्या विचार था? काबूर का विचार था कि अगर हमको इटली का एकीकरण करना है, ठीक है, इसका दो रास्ता है, कूटनीति और युद्ध की नीति, ठीक है, कूटनीति और युद्ध की नीति, इसी के माध्यम से जो है इटली का एकीकरण संभव हो सकता है। ये सोच था काबूर का, ठीक है।
काबूर के प्रयासों के फलस्वरूप उत्तर मध्य इटली में जनमत कराया गया। देखिए, काबूर ने काफी प्रयास किए, ठीक है, प्रयास के बाद उन्हें सफलता मिला। उन्होंने जो है उत्तर और मध्य इटली में जो है जनमत कराया, यानी जनता के द्वारा वोटिंग करवाया, ठीक है, जनमत करवाया। बहुमत के आधार पर राज्यों का एकीकरण किया गया। देखिए, जब काबूर ने जनमत कराया उसके बाद जो है ये जनमत में वह विजयी हुआ और बहुमत के आधार पर जो है राज्यों का एकीकरण किया गया, यानी कि उत्तर मध्य इटली में जो भी राज्य आते थे उसका जो है एकीकरण कर दिया गया, इसे याद रखिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए क्या है दोस्तों। अब आगे आता है गैरीबाल्डी का योगदान। गैरीबाल्डी का योगदान को भी आपको याद करना है। इटली के एकीकरण में गैरीबाल्डी का महत्वपूर्ण योगदान था, इसे हमेशा याद रखिए। गैरीबाल्डी का भी काफी यहाँ पर योगदान होता है इटली के एकीकरण में। वह पेशे से नाविक था, ये तो मैं आपको बता चुका हूं कि गैरीबाल्डी पेशे से नाविक था, ठीक है। गैरीबाल्डी ने अपने कर्मचारियों तथा स्वयंसेवकों की सशस्त्र सेना बनाई, जिसे लाल कुर्ते के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ये answer जो है मैंने आपको पहले भी बता चुका है। देखिए मैंने यहाँ पर सेम answer लिया है क्योंकि मैंने यहाँ पर शब्दों में बदलाव नहीं किया है ताकि आपको याद करने में जो है आसानी हो, ठीक है। मैं मतलब answer ऐसे सेट करता हूँ कि आपको याद करने में ना आसानी हो जाए, ठीक है। अब देखिए ये चीज़ आपने अभी तुरंत याद किया है, अब यहाँ पर भी आपने पढ़ लिया तो आपको दोबारा याद करने की जरूरत नहीं पड़ा। आपसे पूछ वही रहा है, क्वेश्चन आपका सेम ही है, ठीक है, बस थोड़ा लहजे में परिवर्तन कर दिया गया है, बाकी आपको यहाँ पर answer यहाँ पर सेम ही देना है, ठीक है। आपको ना क्वेश्चन को समझने का टैलेंट होना चाहिए, ठीक है। देखिए करता क्या है कि एग्जामिनर जो है वो क्वेश्चन के शब्दों में परिवर्तन कर देता है और आपसे पूछ देता है, तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्वेश्चन में जो मेन बात है उस पर आपको फोकस करना है और answer आपको लिख देना है, ठीक है। ये सब रणनीति है एग्जाम की तैयारी के लिए जिसे आपको ध्यान में रखना है। गैरीबाल्डी ने अपने कर्मचारियों तथा स्वयंसेवकों की सशस्त्र सेना बनाई जिसे लाल कुर्ती के नाम से जाना जाता है। ये तो आपको मैंने बताया कि गैरीबाल्डी ने लाल कुर्ती के नाम से सेना बनाई थी, ठीक है। इसकी सहायता से 1860 ईस्वी में नेपल्स के राजा को पराजित किया। यह भी मैंने आपको बताया कि गैरीबाल्डी ने जो है 1860 ईस्वी में नेपल्स के राजा को हरा दिया, ठीक है, और वहां गणराज्य की स्थापना किया। ये सारी बातें थी, इसे आप याद कर लीजिए। अब आते हैं आखिरी क्वेश्चन की ओर, ठीक है। इस क्वेश्चन को भी आपको ध्यान से समझना है और इसे याद करना है। देखिए मेटरनिख युग क्या है, मेटरनिख युग के बारे में आपसे यहाँ पर पूछा गया है, आइए इसे समझते हैं।
1815 से 1848 तक के, ठीक है, 1815 से 1848 तक के यूरोपीय इतिहास मेटरनिख युग से नाम से प्रसिद्ध है। दोस्तों शुरू होता है 1815 से, ठीक है, और खत्म होता है 1848 तक। तो इतना समय का जो इतिहास है, यूरो-, यूरोपीय इतिहास है, इसे मेटरनिख युग कहा जाता है। इसे याद रखें, हमेशा याद रखें, ठीक है। 1815 से 1848 तक के इतिहास को मेटरनिख युग कहा जाता है, ठीक है। वह अपने समय का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे प्रतिभाशाली राजनयिक था। दोस्तों वर्ष 1815 से 1848 तक जो है मेटरनिख सबसे महत्वपूर्ण और सबसे प्रतिभाशाली राजनयिक था। इसे दिमाग में आप डाल लीजिए, ठीक है, इसे कभी मत भूलना। मेटरनिख ऑस्ट्रिया का चांसलर था। दोस्तों मेटरनिख कौन था? ऑस्ट्रिया का चांसलर था, इसे याद रखिए, ठीक है। वियना कांग्रेस सम्मेलन के द्वारा यूरोप में, देखिए वियना कांग्रेस सम्मेलन हुआ था यूरोप में, इस सम्मेलन के द्वारा क्या हुआ था याद रखिए, वियना कांग्रेस सम्मेलन के द्वारा नेपोलियन युग का अंत हो गया था, ठीक है, और मेटरनिख युग की शुरुआत हो गई थी। दोस्तों बातों को ध्यान में रखिए, एक सम्मेलन हुआ था वियना कांग्रेस सम्मेलन, ठीक है, इसके द्वारा नेपोलियन युग का अंत हो गया और मेटरनिख युग का शुरुआत हुई, ठीक है। मेटरनिख घोर प्रतिक्रियावादी था और राष्ट्रवाद एवं गणतंत्र का विरोधी था। दोस्तों अगर बात करें मेटरनिख के बारे में तो वो काफी प्रतिक्रियावादी था, ठीक है, यानी इससे भी जो है जनता का परवाह नहीं था, जनता मरे सड़े इससे कोई इसको मतलब नहीं था, यह अपने मजे में था, अपने धुन में मग्न था। यह राष्ट्रवाद जो है एवं गणतंत्र का विरोधी था। 1848 की क्रांति के द्वारा मेटरनिख युग की समाप्ति हो गई। दोस्तों आपको पता है कि 1848 ईस्वी में एक क्रांति हुआ था, जिसके बाद जो है मेटरनिख युग ये समाप्त हो गया, ये खत्म हो गया, ये विनाश हो गया, ठीक है। तो क्वेश्चन answer को आप याद कर लीजिए, सारे क्वेश्चन आपके लिए काफी vvi हैं दोस्तों, आपके एग्जाम में काफी बार पूछे गए हैं, ठीक है। तो thank you दोस्तों।